Hello friends, welcome to my channel TechnicalAswini. आज फ्रेंड हम LLOYD का 32 इंच का वेब स्मार्ट टीवी अनबॉक्सिंग करेंगे, जिसी के अंदर आपका डायरेक्ट मैजिक रिमोट का भी सपोर्ट मिल जाता है और इसी के अंदर डायरेक्ट आपका इनबिल्ट मैजिक रिमोट भी मिल जाता है, जो आपका आगे चल के डिस्कशन करेंगे। तो फ्रेंड आप हमारे चैनल पर नए आए तो सब्सक्राइब कीजिए और ऐसी नए नए वीडियो नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को ऑन कर दीजिए। और फ्रेंड इसकी जो एम आर पी है पच्चीस हज़ार चार सौ नब्बे, आगे चल के डिस्कशन करेंगे, आप परचेस करेंगे तो आपको कितना प्राइस पड़ेगा। तो फ्रेंड वीडियो स्किप मत करके लास्ट तक देखिए। तो फ्रेंड फाइनली मेरा टीवी अनबॉक्सिंग हो चुका है। इसी के अंदर क्या क्या एसेसरीज मिल जाता है उसी के ऊपर देख लेते हैं। सबसे पहले इसी के अंदर आपका टेबल माउंटिंग स्टैंड मिल जाता है, जो आपका टेबल माउंटिंग करने के टाइम काम आएगा, जो आपको बाहर से परचेस करना नहीं पड़ेगा। इसी के बाद इसी के अंदर आपका चार ठो स्क्रू मिल जाता है, जो आपका टेबल माउंटिंग करने के टाइम यूज कर सकते हैं, जो आपका मेटल वाला चार ठो स्क्रू इसी के अंदर मिल जाता है। इसी के बाद इसी के अंदर आपका दो ठो बैटरी मिल जाता है, जो आपका ड्यूरासेल का बैटरी है, जो आपका ज़्यादा दिन तक लास्टिंग करेगा, क्योंकि आपका वॉइस कमांड रिमोट है। उसी के बाद इसी के अंदर आपका मैनुअल कार्ड मिल जाता है, जो आपका रिमोट और टीवी का कुछ ऑपरेटिंग सिस्टम जानना चाहते हैं तो इसी के अंदर देख सकते हैं, जो आपका मैनुअल कार्ड के अंदर सारे मेंशन किया हुआ है, तो आपका कैसे यूज करेंगे और क्या क्या ऑपरेटिंग सिस्टम इसी के अंदर मिल जाता है। इसी के बाद इसी के अंदर आपका मैजिक रिमोट मिल जाता है, जो आपका वॉइस कमांड रिमोट है, और इसी के अंदर आपका माउस जैसा भी ऑपरेटिंग कर सकते हैं, जो आपका आगे चल के डिस्कशन करेंगे कैसे यूज करेंगे। उसी के बाद इसी के अंदर आपका वॉल माउंटिंग स्टैंड मिल जाता है, जो आपको बाहर से परचेस करना नहीं पड़ेगा। इसी पैकेट के अंदर ही आपका वॉल माउंटिंग स्टैंड मिल जाता है, जो आपका इजीली वॉल माउंटिंग कर सकते हैं। तो फ्रेंड इतना ही एसेसरीज इसी के अंदर मिल जाता है। और फ्रेंड इसी का जो पीछे आपका बैक साइड का डिजाइन है वो आपका मैट फिनिश का मिल जाता है, और इसी के अंदर आपका बहुत ही बेटर डिजाइनिंग फिनिशिंग मिल जाता है, जो आपका बहुत ही स्ट्रॉन्ग बॉडी इसी के अंदर मिल जाता है, जो आपका बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छा मिल जाता है। और फ्रेंड इसी जो मॉडल नंबर है thirty two H S five five one D, जो आपका ट्वेंटी ट्वेंटी टू का लेटेस्ट मॉडल है और आपका इसी साल ही लॉन्च हुआ है। और टोटल आपका फिफ्टी फाइव वाट का इलेक्ट्रिक कंजप्शन करता है एक साल में। और आपका रिमोट कुछ प्रॉब्लम आ गया तो इसी के अंदर आपका डायरेक्ट बॉटम भी मिल जाता है, जो आपका बॉटम के थ्रू से volume channel power on off कर सकते हैं। और फ्रेंड इसी के अंदर आपका टू स्टार रेटिंग मिल जाता है, लेकिन आपका इलेक्ट्रिक कंजप्शन बहुत कम आएगा। टोटल आपका एक साल में सिक्सटी सेवन यूनिट इलेक्ट्रिक कंजप्शन करेगा। और इसी के अंदर आपका अडाप्टर का सपोर्ट नहीं मिलता, जो आपका डायरेक्ट टू पिन वाला कॉर्ड इसी के अंदर लगा हुआ है, जो आपका डायरेक्ट इनपुट इसी के अंदर कर सकते हैं। तो फ्रेंड चलिए देखते हैं इसी के अंदर क्या क्या इनपुट करने के लिए ऑप्शन मिल जाता है। सबसे पहले इसी के अंदर आपका लैन पोर्ट मिल जाता है, जो आपका इंटरनेट कॉर्ड है, जो आपका इंटरनेट कॉर्ड डायरेक्ट इसी के अंदर इनपुट कर सकते हैं। और उसी के साइड में आपका ऑप्टिकल का ऑप्शन मिल जाता है, जो आपका होम थिएटर लगाना चाहें तो यूज कर सकते हैं। और उसी के साइड में आपका ए बी पिन मिल जाता है, जो आपका सेट टॉप बॉक्स लगाने के टाइम काम आएगा।
और उसी के साइड में आपका यूएसबी मिल जाता है, जो आपका दो ठो यूएसबी इसी के अंदर मिल जाता है। तो आपका एक यूएसबी में आपका डोंगल लगा सकते हैं और एक यूएसबी में आपका डायरेक्ट पेन ड्राइव लगा सकते हैं। और इसी के साइड में आपका एचडीएमआई मिल जाता है, जो आपका तीन ठो एचडीएमआई इसी के अंदर मिल जाता है, जो आपका एआरसी का इनपुट है और नॉर्मल एचडीएमआई भी इसी के अंदर मिल जाता है। और उसी के साइड में आपका आरएफ केबल मिल जाता है, जो आपका ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ता। और इसी के दूसरे साइड में आपका और एक यूएसबी मिल जाता है, जो आपका पेन ड्राइव लगाने के टाइम काम आएगा। और इसी के साइड में आपका एच डी एम आई टू मिल जाता है, जो आपका साउंड आउटपुट है। इसी के अंदर आपका साउंड आउटपुट यूज़ कर सकते हैं, जो आपका ए आर सी का इनपुट है। और इसी के साइड में जो आपका एच डी आई मिल जाता है, आपका टी वी सेट बस लगा सकते हैं। और उसी के साइड में आपका three point five M M jack मिल जाता है, जो आपका हेडफोन जैक है, जो आपका हेडफोन लगाना चाहते हैं लगा सकते हैं, नहीं तो आपका होम थिएटर भी इसी के अंदर लगा सकते हैं। तो फ्रेंड इसी के अंदर आपका सारे से सारा इनपुट इसी के अंदर मिल जाता है। तो फ्रेंड चलिए टीवी को टेबल माउंटिंग कर देते हैं, उसके बाद इसी का फीचर्स के ऊपर डिस्कशन करेंगे। तो फ्रेंड फाइनली हमारा टीवी टेबल माउंटिंग हो चुका है। इसी का रिमोट जो है आपका वॉइस कमांड का रिमोट मिल जाता है। सबसे पहले इसी के अंदर आपका पावर ऑन ऑफ का बटन मिल जाता है, जिसके थ्रू से आपका पावर ऑन ऑफ कर सकते हैं। और उसी के साइड में आपका वॉइस कमांड का माइक मिल जाता है, जो आपका ईजिली वॉइस कमांड भी इसी के अंदर कर सकते हैं। और उसी के साइड में आपका सेट बॉक्स ओपन करने के लिए बटन मिल जाता है, जो आपका सेट बॉक्स भी इसी रिमोट से कंट्रोल कर सकते हैं। और इसी के नीचे आपका नंबर कीपैड मिल जाता है, जो आपका ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ता। और इसी के नीचे आपका जीरो का जो क्विक एक्सेस का बटन मिल जाता है, जो आपका सारे वन टू थ्री नंबर आप आपका अपने हिसाब से कस्टमाइज करके रनिंग कर सकते हैं। और उसी के बाद इसी के नीचे आपका वॉल्यूम अप डाउन और आपका चैनल अप डाउन का बटन मिल जाता है, जिसी के अंदर आपका वॉल्यूम चैनल अप डाउन कर सकते हैं, जो आपका वॉल्यूम चैनल आपका सेट बॉक्स का भी कंट्रोल कर सकते हैं। और इसी के बीच में आपका म्यूट का बटन मिल जाता है, जो आपका साउंड म्यूट करना चाहते हैं तो आपका साउंड म्यूट भी इसी के अंदर कर सकते हैं। और इसी के नीचे आपका वॉइस कमांड का बटन मिल जाता है, जो आपका ऊपर में माइक मिल जाता है, इसी बटन के थ्रू से वॉइस कमांड कर सकते हैं। और इसी के नीचे आपका होम का बटन मिल जाता है, जो आपका सारे एप्लीकेशन इसी होम के बटन के थ्रू से डिस्प्ले में शो करेगा। और उसी के साइड में आपका सेटिंग का बटन मिल जाता है, जो आपका सारे मोड अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हैं। और इसी के नीचे आपका एरो कीबोर्ड मिल जाता है, जो आपका ज़्यादा जरूरत नहीं पड़ता। और इसी के अंदर आपका माउस का भी ऑप्शन मिल जाता है, जो आपका माउस यूज कर सकते हैं। और इसी के नीचे आपका बैक का बटन मिल जाता है, कुछ एप्लीकेशन खोल रहे हैं तो इसी बटन के थ्रू से बैक कर सकते हैं। और इसी के साइड में आपका इनपुट का बटन मिल जाता है, जो आपका H D M I F भी सारे इसी बटन के थ्रू से चेंज कर सकते हैं। और इसी के साइड में आपका गाइड का बटन मिल जाता है। और इसी के बाद इसी के अंदर आपका नेटफ्लिक्स प्राइम वीडियो का डायरेक्ट बटन मिल जाता है और आपका वन टू थ्री भी कस्टमाइज कर सकते हैं। और इसी के नीचे आपका रेड ग्रीन येलो का बटन मिल जाता है, आपका ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ता। और इसी के नीचे आपका पेन ड्राइव का प्ले पॉज फॉरवर्ड का बटन मिल जाता है, जो आपका डायरेक्ट प्ले पॉज फॉरवर्ड कर सकते हैं। तो फ्रेंड इतना ही फैसिलिटी इसी रिमोट के अंदर मिल जाता है। तो फ्रेंड चलिए टीवी ऑन करते हैं और टीवी के अंदर क्या क्या फीचर्स है उसी के ऊपर देख लेते हैं। और फ्रेंड ये हमारे पास जो टीवी है इसी का मॉडल नंबर है thirty two H S five five one D, जो आपका ट्वेंटी ट्वेंटी टू का लेटेस्ट मॉडल है। और फ्रेंड ये आपका बॉर्डरलेस डिस्प्ले के साथ भी मिल जाता है, जो आपका मैक्सिमम से मैक्सिमम व्यू आपको प्रोवाइड करेगा। और इसी के अंदर आपका direct picture mode, sound mode, setting का ऑप्शन मिल जाता है, जो आपका अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हैं, जो आपका सारे ऑप्शन इसी के अंदर मिल जाता है। और इसी के अंदर जो आपका आउटपुट है, साउंड का आउटपुट, आपका ए आर सी लगा सकते हैं, लैन पोर्ट लगा सकते हैं। और आपका direct three point five M M jack के साथ आपका डायरेक्ट ब्लूटूथ भी मिल जाता है, जो आपका टू ए ऑडियो ब्लूटूथ इसी के अंदर मिल जाता है।
तो फ्रेंड चलिए इसी का वाईफाई कनेक्शन कर देते हैं। और फ्रेंड इसी के अंदर आपका डायरेक्ट लैन पोर्ट लगा सकते हैं, नहीं तो आपका डोंगल है तो डोंगल लगा सकते हैं। और आपका डायरेक्ट वाईफाई का कनेक्शन भी हॉटस्पॉट के थ्रू से लगा सकते हैं, जो आपका सारे इंटरनेट कनेक्शन इसी के अंदर मिल जाता है। उसी के साथ आपका एच डी आर का सपोर्टेड मिल जाता है, जो आपका एच डी आर टेन का सपोर्ट है, जो आपका बेटर पिक्चर क्लैरिटी प्रोवाइड करेगा। तो फ्रेंड चलिए इसी का इंटरनेट कनेक्शन कर देते हैं। इसी के बाद इसी के अंदर यूट्यूब प्ले करके इसी का डेमो कंटेंट प्ले करेंगे, कितना बेटर पिक्चर क्लैरिटी इसी के अंदर मिल जाता है वो भी देख लेंगे। और फ्रेंड इसी के अंदर आपका डायरेक्ट सॉफ्टवेयर अपडेट का भी ऑप्शन मिल जाता है, जो आपका कुछ नया अपडेट आया तो इसी के अंदर आपका डायरेक्ट अपडेट भी कर सकते हैं। उसी के साथ आपका फैक्ट्री रीसेट का भी ऑप्शन मिल जाता है, तो आपका फैक्ट्री रीसेट भी इसी के अंदर कर सकते हैं। और फ्रेंड इसी रिमोट के अंदर जीरो का बटन को प्रेस करके रखेंगे तो आपका क्विक एक्सेस का होम पेज चलाएगा, जिसके के अंदर आपका one two three four five six seven eight nine में आप अपने हिसाब से कस्टमाइज करके application H D M I A B सब आपका चेंज कर सकते हैं, जो आपका एक ही बटन के थ्रू से डायरेक्ट आपका ओपन होगा। तो आपका कस्टमाइज का ऑप्शन बहुत बेटर इसी के अंदर मिल जाता है। और फ्रेंड इसी के अंदर आपका ऐप स्टोर भी मिल जाता है, कुछ आपका एप्लीकेशन चाहिए तो आपका इजीली डाउनलोड कर सकते हैं, जो आपका कंटेंट स्टोर इसी के अंदर मिल जाता है। तो फ्रेंड चलिए इसी का कंटेंट स्टोर ओपन करते हैं। इसी के बाद इसी के अंदर आपका यूट्यूब डाउनलोड करेंगे। यूट्यूब डाउनलोड करके यूट्यूब में कुछ कंटेंट प्ले करेंगे। उसी के बाद इसी का पिक्चर क्लैरिटी कंपेरिजन करेंगे। और फ्रेंड इसी टीवी के अंदर जो आपका रिमोट मिल जाता है उसी के अंदर आपका डायरेक्ट माउस का भी सपोर्ट मिल जाता है, जो आपका टाइपिंग और आपका ऑपरेटिंग करने में टाइम बहुत ईजी रहेगा। जो आपका अलग से माउस और कीबोर्ड परचेस करने की जरूरत नहीं है, जो आपका डायरेक्ट इसी रिमोट के थ्रू से आपका माउस कीबोर्ड यूज कर सकते हैं। और फ्रेंड इसी के अंदर आपका टू जी बी का इंटरनल स्टोरेज ही मिल जाता है। कुछ आपका डाउनलोड करना चाहें और कुछ सेव करके रखना चाहें तो ईजिली डाउनलोड सेव इसी के अंदर कर सकते हैं। तो फ्रेंड मेरा यूट्यूब डाउनलोड हो चुका है, अभी इंस्टॉल हो रहा है। इंस्टॉल होने के बाद इसी के अंदर चलिए ओपन करते हैं और क्या क्या फीचर्स इसी के अंदर मिल जाता है उसी के ऊपर देख लेंगे। और फ्रेंड इसी के अंदर आपका डायरेक्ट वॉइस कमांड का भी ऑप्शन मिल जाता है, जो आपका यूट्यूब में टाइम। तो फ्रेंड अभी मैं कुछ डेमो कंटेंट में प्ले कर रहा हूँ, आप इसके पीछे क्लैरिटी देख सकते हैं। और फ्रेंड इसी के अंदर आपका एच डी आर का भी सपोर्ट मिल जाता है, जो आपका मैक्सिमम से मैक्सिमम one zero eight zero pixel तक वीडियो कंटेंट देख सकते हैं, जो आपका full H D video content इसी के अंदर डायरेक्ट आपका सपोर्ट करता है। तो फ्रेंड मैं अभी कुछ डेमो कंटेंट चला रहा हूँ, आप इसी का पिक्चर क्लैरिटी देख सकते हैं, जो आपका बहुत ही बेटर पिक्चर क्लैरिटी इसी के अंदर मिल जाता है, क्योंकि इसी के अंदर आपका ए प्लस ग्रेड का पैनल लगा हुआ है। उसी के साथ आपका एच डी आर टेन का सपोर्ट मिल जाता है, जो आपका नेचुरल से बेटर पिक्चर क्लैरिटी इसी के अंदर आपका प्रोवाइड करेगा। और फ्रेंड इसी के अंदर आपका डॉल्बी ऑडियो का भी सपोर्ट है, जो आपका अलग से होम थिएटर लगाने की जरूरत नहीं है। इसी के अंदर आपका ट्वेंटी वाट का पावरफुल साउंड सिस्टम मिल जाता है। तो फ्रेंड ये टीवी आप परचेस करना चाहते हैं तो इसी का एम आर पी है पच्चीस हज़ार चार सौ नब्बे, तो आप बाहर से परचेस करेंगे तो आपका अठारह हज़ार पाँच सौ से उन्नीस हज़ार पाँच सौ के अंदर आपको मिल जाएगा। जो आपका LLOYD का 32 इंच का वेब स्मार्ट टीवी है, जो आपका मैजिक रिमोट के साथ आ जाता है। तो फ्रेंड इतना था वीडियो। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करिए और शेयर भी कीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए। हम ऐसी ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो इस चैनल पर लाते रहते हैं। Thank you.